अगर आप Tarot में, ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और इसी से ही रिलेटेड अगर कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और अगर आपका Tarot ऑकल्ट में बहुत इंटरेस्ट है, अभी आप सीखने के मूड में नहीं हैं, तो आप मेरा फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें Tarot, ऑकल्ट और इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेगी। इन दोनों के ही लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, यानी कि Tarot सर्टिफिकेशन और वेबिनार के लिए। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये सिक्स्थ मई से ट्वेल्थ मई तक की आपकी Tarot Reading है, Tarot प्रेडिक्शंस है और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। Aries आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है यूनिवर्स। और देखिए यूनिवर्स को अगर आप देखें, यानी कि ब्रह्मांड को आप देखें, ना तो उसकी शुरुआत दिखती है और ना ही उसका अंत दिखता है। एक you know बहुत ही लिमिटलेस एनर्जी दिखती है। और कहीं यहाँ पे यूनिवर्स का कार्ड आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए इसी एनर्जी की बात करता है। और इस हिसाब से देखिए ये कार्ड एक्सपेंशन की बात करता है। और इस वीक हो सकता है प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को, जो भी काम आप कर रहे हैं उसको एक्सपैंड करना चाह रहे हैं, कुछ चीज़ों को एंड करके नई चीज़ें शुरू करना चाह रहे हैं। और साथ ही साथ देखिए किसी भी काम को अगर आप बहुत टाइम से कर रहे थे और आपकी बहुत कोशिश थी कि ये कंप्लीट हो जाए, तो इस वीक वो कंप्लीट भी होता हुआ दिख रहा है। और कोई भी काम जब कंप्लीट होता है तो नया तो साथ ही साथ शुरू होता है। तो इस तरीके से देखिए एक एंडिंग बिगनिंग भी किसी लेवल पे रहती हुई दिख रही है। यूनिवर्स आपको फेवर करता हुआ दिख रहा है, किस्मत आपका साथ देती हुई दिख रही है। और कहीं देखिए आउट ऑफ the country से रिलेटेड भी हो सकता है कि कोई एक्टिविटी किसी न किसी लेवल पे रह रही हो, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड एक्टिविटी सब Aries के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है सिंपली आप ट्रैवल कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आपने अपने वर्क को आप ग्लोबल लेकर जाना चाह रहे हैं। तो देखिए इसी तरीके से कोई भी एक्टिविटी रह सकती है। जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, ऑल इन ऑल ये वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। फिर से कहूँगी आप चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं या फिर एक्सपेंशन के बारे में सोच रहे हैं या इसी से रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, इन द प्रोसेस कुछ चीज़ों को एंड करके नई चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए होप का कार्ड है।
तो देखिए होप बहुत ही एक अमेजिंग एनर्जी होती है। अगर किसी चीज़ को लेकर हम ना उम्मीद हो जाए ना, तो वो काम you know बाद में नहीं होगा, लेकिन हमारे माइंड में या हमारे लिए वो उसी टाइम पे ख़त्म हो जाता है। उसके चांसेस भी हों तो भी हम बड़े मायूस हो जाते हैं। तो यहाँ पर होप का कार्ड बहुत ही एक ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप नाउमीद हो रहे थे, आपने होप खोई थी, तो इस वीक एक होप जागती हुई दिख रही है। और साथ ही साथ देखिए ये कार्ड क्लैरिटी की भी बात करता है। पीछे अगर आप पर्सनल फ्रंट के किसी भी एरिया में या ओवरऑल ही डायरेक्शनलेस फील कर रहे थे, आपको समझ में नहीं आ रहा था आप क्या करें क्या ना करें, एक उथल-पुथल सी एनर्जीज थी, डिस्टर्बिंग वाली एनर्जीज थी, तो इस वीक कहीं आपका मन किसी लेवल पे शांत होता हुआ दिख रहा है और कहीं you know एक पीस ऑफ माइंड रहता हुआ दिख रहा है। और फिर से कहूँगी डायरेक्शन दिखती हुई दिख रही है, क्लैरिटी मिलती हुई दिख रही है, काफ़ी एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में आप रहते हुए दिख रहे हैं। All in all personal front से रिलेटेड भी ये वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए refusing to see, refusing to see का कार्ड है। तो I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर हैं उनकी आँखों के आगे हेलमेट आया हुआ है, यानी कि वो देख नहीं पा रहे हैं या फिर जानबूझ के देखना नहीं चाह रहे हैं। तो देखिए इस कार्ड का मतलब एक्चुअली में यही होता है कि आप बहुत सारी चीज़ों को देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं। और देखिए जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में हो, होते हैं, हम सिर्फ और सिर्फ अपना नुकसान कर रहे होते हैं, क्योंकि अगर हमें सामने दिख रहा है कि भाई ये काम गलत है, हमें नहीं करना चाहिए, और फिर भी हम आंखें बंद करके चलते जाएंगे तो फिर प्रॉब्लम में तो हम ही आएंगे ना। एक you know कहावत है, I don't know कहानी है, जहाँ पर अगर कबूतर बिल्ली को देखकर आंखें बंद कर लेता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि बिल्ली उसके पास आना बंद कर देगी, बिल्ली तो आती रहेगी और कबूतर को खा जाएगी। तो इस सिचुएशन में आइडियल you know scenario यही होता है कि कबूतर उड़ जाए, बिल्ली को देख के आंख ना बंद करे, वो उड़ जाए। तो इसी तरीके से देखिए किसी भी लाइफ की सिचुएशन में आप चीज़ों को अपफ्रंट होके नहीं डील कर रहे हैं किसी भी रीज़न की वजह से, या फिर देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं, तो इतना समझ लीजिए Aries आप सिर्फ और सिर्फ अपना नुकसान कर रहे हैं। इस टाइम आप इस चीज़ को नहीं समझ पा रहे हैं, लेकिन जब बाद में समझ में आएगा तो फिर लेट हो चुका होगा और आप परेशान होंगे। तो कोई भी मसला, कोई भी इशू या कोई भी फियर या कोई भी एक्स वाई जेड चीज़ है, अगर आपको लग रहा है ठीक नहीं है, आप उसके लिए स्टैंड लें, आप you know उसको अपफ्रंट होकर डील करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Aries साइन का कार्ड है और देखिए Aries साइन भी कहीं एक्शन लेने की बात करता है, इनिशिएटिव लेने की बात करता है। तो यहाँ पे Astrology वाला कार्ड भी आपको यही गाइडेंस दे रहा है कि आप चीज़ों को अनदेखा ना करें, जहाँ स्टैंड लेने की ज़रूरत है वहाँ स्टैंड लें, जहाँ एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है वहाँ एक्शन इनिशिएटिव्स लें। अब इस कार्ड के हिसाब से आप लोगों के लिए लकी कलर देखें तो all shades of red, maroon, rust and significant day आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे।
तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ। अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो इसमें जो फिगर है उनके ऊपर बहुत कोई भारी सा सामान पड़ा हुआ है और कहीं इस भारी से सामान को उठाने के लिए बहुत स्ट्रेंथ, बहुत स्टैमिना की ज़रूरत है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे किसी चीज़ को लेकर एक बर्डन, एक प्रेशर आप महसूस कर रहे हैं और इसी वजह से या कोई भी और रीज़न हो सकता है, एक थकावट आप महसूस कर रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हमें ऐसे लगता है कि बस हम थक गए, अब हमारे पास और स्ट्रेंथ नहीं है, स्टैमिना नहीं है कंटिन्यू करने का, आगे बढ़ने का, और फिर भी जब हम गिव अप नहीं कर रहे होते हैं तो उस टाइम पे हमें फिजिकल, मेंटल, इमोशनल स्ट्रेंथ से ज़्यादा स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ की ज़रूरत होती है। और फिर से कहूँगी कुछ ऐसा ही आप लोग भी इस वीक महसूस करते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पर मैं ये नहीं कहूँगी कि फिजिकल स्ट्रेंथ की ज़रूरत नहीं है, यस फिजिकल स्ट्रेंथ की भी ज़रूरत है, मेंटल इमोशनल स्ट्रेंथ की भी ज़रूरत है, लेकिन साथ ही साथ स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ के बगैर you know आप इस चीज़ में आगे नहीं बढ़ पाएंगे, या फिर आपको ऐसा लग रहा है नहीं पॉसिबल होगा, और इसी चीज़ के ऊपर फोकस भी रहता हुआ दिख रहा है। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि ये नाइन नंबर का कार्ड है, आप अपनी मंजिल मकसद के बहुत करीब करीब हैं। आप थक ज़रूर गए हैं लेकिन आपने गिव अप नहीं करना है। आप परेशान थोड़ा सा ज़रूर हो रहे हैं, थोड़े से मायूस ज़रूर हो रहे हैं, क्योंकि बहुत टाइम से आप एफर्ट कर रहे हैं, आपको वो एक आउटकम नहीं मिल रहा, वो एक रिजल्ट नहीं मिल रहा है जो आप चाह रहे हैं, लेकिन फिर भी आपने गिव अप नहीं करना है, आपने कंटिन्यू करते रहना है, आपने स्ट्रेंथ रखनी है, आपने स्टैमिना रखना है, और अगर आपने एक फाइनल कोशिश करी डेफिनेटली जो भी आप चाहते हैं उसको अचीव कर पाएंगे। क्योंकि फिर से देखिए मैं आपको बता दूं ये नाइन नंबर का कार्ड है, नाइन Tarot और Numerology में कहीं आखिरी नंबर है, और ये नंबर यही कहता है अगेन कि आप अपनी मंजिल मकसद के करीब हैं, एफर्ट करेंगे तो ज़रूर उसको पालेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए लव बिगिंस का कार्ड है। तो देखिए लव बिगिंस का कार्ड बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है। सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे किसी भी तरीके से एक बिगिनिंग इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में या तो हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं, और ये बिगिनिंग सबके लिए पर्सनल लाइफ से रिलेटेड डिफरेंट एरियाज में रह सकती है, क्योंकि यहाँ पे लव बिगिंस है तो किसी भी रिलेशनशिप में ज़्यादा ये बिगनिंग रहती हुई दिख रही है, या फिर जिस चीज़ को, जिस काम को आप बहुत इंजॉय करते हैं, आप बहुत पैशनेट हैं, उससे रिलेटेड ज़्यादा रहती हुई दिख रही है।
अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। अगर आप लव अफेयर से रिलेटेड देख रहे हैं और पीछे आपके पार्टनर के साथ कुछ इश्यूज मसले रहे तो इस वीक रिकनसाइल होने के बहुत सारे चांसेस हैं, एक नई बिगनिंग आप दोनों के बीच में होने के बहुत सारे चांसेस हैं। और अगर अब किसी भी लव्ड वन के साथ, for that matter of fact, मैंने लव अफेयर बताया, अगर आपका आपके मदर के साथ, फादर के साथ, बच्चों के साथ या किसी भी फ्रेंड के साथ, कुलीग के साथ, अगेन किसी के साथ भी अगर कुछ इशू मसला रह रहा था वो रिजॉल्व होता हुआ दिख रहा है। एक नई शुरुआत आपके रिलेशनशिप में आती हुई दिख रही है। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि कोई चीज़ आप खरीद रहे हैं जिसको आप बहुत टाइम से ख़रीदना चाह रहे थे, बहुत you know उसके लिए आपकी एक डिज़ायर थी, इच्छा थी। और देखिए कोई भी चीज़ हो सकती है यहाँ पे, कोई एक नई बिगनिंग इस वीक रहती हुई दिख रही है जो एक हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन लाती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी भी तरीके का सेलिब्रेशन है, मैरिज, एंगेजमेंट या गेट टुगेदर, रीयूनियन, किसी भी तरीके का। देखिए जो भी मेरे माइंड में आया मैंने कहा, अगेन ये जनरल रीडिंग है तो सब चीज़ों को मेंशन करना पॉसिबल नहीं है, but yes you know eating, drinking, merry making, relationships, gatherings, ये कहीं इस वीक ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है या फिर इस पर आपका फोकस ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए स्प्रेड योर विंग्स का कार्ड है। तो देखिए इस वीक आप बिल्कुल भी अपने आप को रिस्ट्रिक्ट ना करें, अपने आप को उस चीज़ के लिए ना रोकें जो आप चाहते हैं या फिर जो आपकी एक डिज़ायर है। स्प्रेड योर विंग्स का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि अपने पंख you know बाहर निकालें और अपनी उड़ान भरें। जिस भी चीज़ को आप चाहते हैं, जो भी आपकी डिज़ायर है, उसी डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है हार्ट एक एंड लॉस। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कोई चीज़ आपको थोड़ा सा मायूस कर रही है, थोड़ा सा परेशान कर रही है। अब देखिए इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है क्योंकि ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है और इस रीडिंग से आपने गाइडेंस लेनी है कि कैसे आप कमिंग वीक को बेहतर कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहली गाइडेंस आपके लिए यही होगी कि आपने बहुत हाई एक्सपेक्टेशन किसी भी इंसान से, किसी भी सिचुएशन से नहीं रखनी है, क्योंकि देखिए Weekly रीडिंग में बहुत बड़ी-बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, छोटी-छोटी चीज़ें आपको परेशान कर सकती हैं। कभी-कभी होता है ना, हम बड़े सेंसिटिव हो जाते हैं, किसी की कोई भी बात दिल पे लगा लेते हैं या फिर छोटा सा भी हमारे हिसाब से चीज़ नहीं हुई, हम उसको बहुत ज़्यादा अपने माइंड में बड़ा बनाते हैं। तो देखिए ये जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई कि जिस तरीके से आप हर्ट हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं, मैंने आपको कहा सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस, डिफरेंट सर्कमस्टांसेस रहेंगे।
लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमारा दुख, हमारी परेशानी का कोई कॉन्क्रीट रीज़न नहीं होता है, कोई you know एक मेजर रीज़न नहीं होता है। इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है, या फिर मैं कहूँगी कि टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट बात अलग है कि भाई जेन्युइन एक रीज़न होता है जिसकी वजह से हम परेशान होते हैं। और मेरा एक मानना है कि हर चैलेंज, हर परेशानी में एक ब्लेसिंग छुपी हुई होती है। और जब हम उस चैलेंज में इतना उलझ जाते हैं, हम बहुत ज़्यादा मायूस हो जाते हैं, नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में चले जाते हैं, हम उस ब्लेसिंग को नहीं देख पाते हैं। तो इस वीक अगर आपके हिसाब से चीज़ें ना हो तो आप अगेन मैं कहूँगी परेशान ना हो। आप अपने आप को कहें कि मेरे हिसाब से नहीं हो रही, इसका मतलब यूनिवर्स के हिसाब से हो रही हैं, जिन गॉड को आप मानते हैं उनके हिसाब से हो रही हैं। और जाहिर सी बात है अगर उनके हिसाब से हो रही हैं तो आपकी एक्सपेक्टेशन से बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से चीज़ें रहेंगी। तो फिर से देखिए इस वीक आपने इमोशनली स्ट्रांग रहना है और कहीं you know किसी भी इशू, किसी भी मसले को अपने माइंड में बड़ा नहीं बनाना है। आपने बहुत सेंसिटिव किसी भी चीज़ के लिए नहीं होना है, बहुत हाई एक्सपेक्टेशन किसी भी चीज़ के लिए नहीं रखनी है। और अगर कोई चैलेंज आता भी है तो आप इस चीज़ को अपने माइंड में रखें कि इस चैलेंज में कुछ ब्लेसिंग छुपी हुई है और इस ब्लेसिंग को अगर आप खोजने की कोशिश करेंगे, आप ढूंढने की कोशिश करेंगे, यकीन मानिए ये वीक आपका बहुत अच्छा जाएगा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए ट्रायम्फ सक्सेस का कार्ड है। और अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं, इसमें एक सोर्ड है और सोर्ड कहीं you know challenges तो लेकर आती है, लेकिन साथ ही साथ सच के लिए बहुत एक बड़ा रोल प्ले करती है और सोर्ड कहीं you know clarity की भी बात करती है। तो इस वीक पर्सनल फ्रंट में भी कुछ इसी तरीके की चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे छोटे-मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं, लेकिन ये इश्यूज मसले आपको सक्सेस की तरफ लेकर जा रहे हैं, ब्यूटीफुल एनर्जीज की तरफ लेकर जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ट्रायम्फ सक्सेस का कार्ड अगेन देखिए बहुत ही क्लियरली सक्सेस की बात करता है। तो इस वीक पर्सनल फ्रंट में बहुत चीज़ों को लेकर इमोशनल ना हो, बहुत चीज़ों को लेकर सेंटिमेंटल ना हो और देखिए एक फाइटिंग स्पिरिट ज़रूर रखें। इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोगों से लड़ें, बट येस जो बात आपको ठीक नहीं लग रही है, जो बात आपको गलत लग रही है, उसके लिए आप स्टैंड ज़रूर लें। क्योंकि मैंने अभी आपको कहा कि कहीं सोच सच के लिए भी यूज़ होती है, सच की लड़ाई करने के लिए यूज़ होती है, तो कहीं you know अपने लिए स्टैंड ज़रूर लें, गलत बात को ना टॉलरेट करें एंड एक फाइटिंग स्पिरिट रखें, लोगों से नहीं, सिचुएशन से, सर्कमस्टांसेस से। And most of the times जो हमारे नेगेटिव थॉट्स होते हैं, नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स होते हैं, इनके साथ हमें लड़ाई करने की ज़रूरत होती है। तो अगर आप ऐसी एनर्जीज रखेंगे इस वीक पर्सनल फ्रंट में, देखिए सक्सेस का तो कार्ड ही है, तो आपको डेफिनेटली सक्सेस मिलेगी। लेकिन अगर आपने गिव अप किया, आपने एक फाइटिंग स्पिरिट नहीं रखी, क्लैरिटी नहीं रखी और यहाँ पर देखिए लड़ाई अपने ही नेगेटिव थॉट से नहीं करी या फिर अपने लिए स्टैंड नहीं लिया, तो फिर आप थोड़ा परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मैनिफेस्ट का कार्ड है।
तो देखिए हमने देखा प्रोफेशनल फ्रंट में तो क्लियरली छोटे-मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं, पर्सनल फ्रंट में भी सक्सेस है लेकिन चैलेंजेस के बाद। और यहाँ पे मैनिफेस्ट का कार्ड आपको याद दिला रहा है कि आपके अंदर बहुत पावर है, आपके अंदर बहुत पोटेंशियल है। इनफैक्ट मैं कहूँगी हमारे थॉट्स के अंदर बहुत पावर होती है, हमारे थॉट्स के अंदर बहुत पोटेंशियल होती है, जो हम सोचते हैं वो हो जाता है। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है इस वीक आप पॉजिटिव सोचें और जो आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, जो आप अपनी लाइफ में चाहते हैं, आप उसके बारे में ही अगेन मैं कहूँगी सोचें, उस पर फोकस करें। क्योंकि यहाँ पे फिर से कहूँगी मैनिफेस्ट का कार्ड आपको यही याद दिला रहा है कि आप जो चाहेंगे वही होगा। नेगेटिव सोचेंगे तो नेगेटिव होगा, पॉजिटिव सोचेंगे तो पॉजिटिव होगा। तो इस चीज़ का ख्याल आप ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Scorpio साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से सी ग्रीन, सी ब्लू जो भी समुद्र के रंग है वो आपके लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है लाइट। और देखिए यहाँ पे लाइट का कार्ड सन की एनर्जीज को रिप्रेजेंट करता है और सन कहीं हैप्पीनेस, जॉय, सक्सेस, विक्ट्री की बात करता है। तो इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ ऐसी सी ही एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप एफर्ट कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, आपको उसमें सक्सेस मिलती हुई दिख रही है। आपको एप्रिसिएशन, रिकग्निशन भी अपने वर्क फ्रंट में मिलता हुआ दिख रहा है। और पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप कंफ्यूज हो रहे थे तो बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी भी आती हुई दिख रही है। देखिए लाइट मीन्स रोशनी और रोशनी में हर चीज़ क्रिस्टल क्लियर हमें नज़र आती है। तो फिर से कहूँगी एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। बहुत कॉन्फिडेंट आप चीज़ों को लेकर महसूस करते हुए दिख रहे हैं। इसी कॉन्फिडेंस के साथ आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। And yes, all in all ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड बहुत अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सफरिंग इन साइलेंस का कार्ड है। तो देखिए कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है, परेशान कर रही है और मन ही मन आप किसी लेवल पे सफ़र कर रहे हैं। देखिए सफ़र बहुत ही एक हैवी एनर्जी होती है, तो मैं नहीं कहूँगी सफ़र कर रहे हैं, इस कार्ड में ज़रूर ऐसा लिखा हुआ है, बट येस आप खुश नहीं हैं, आप परेशान हो रहे हैं, आप मायूस हो रहे हैं, एक you know happy state of mind आपका नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि देखिए जब किसी भी चीज़ को हम बार-बार बार-बार सोचते रहते हैं और स्पेशली you know हमें परेशान कर रही होती है, तो ये हमारी परेशानी को मल्टीप्लाई करता है। और कहते भी हैं कि अगर आप प्रॉब्लम पे फोकस करेंगे तो प्रॉब्लम बढ़ेगी, और अगर आप प्रॉब्लम के सल्यूशन यानी कि हल पे फोकस करेंगे तो आप उसको सॉल्व कर पाएंगे, चीज़ों को बेटर करेंगे। तो इस वीक पर्सनल फ्रंट में मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी चीज़ आपको बहुत बॉदर कर रही है, परेशान कर रही है, सबसे पहली चीज़ आप प्रॉब्लम पे ना फोकस करें, आप उसके हल यानी कि उसके सोल्यूशन पे फोकस करें।
और किसी ना किसी इंसान से वेंट आउट ज़रूर करें, क्योंकि देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सफरिंग इन साइलेंस, मतलब मन ही मन आप घुटे जा रहे हैं, मन ही मन आप सल्क कर रहे हैं, आप किसी से वेंट आउट नहीं कर रहे हैं, आप किसी से डिस्कस नहीं कर रहे हैं, आप किसी से बात नहीं कर रहे हैं। और मुझे ऐसा लगता है हम लोग ह्यूमन बीइंग्स हैं, हमारी एक डिज़ायर होती है, हमारी एक नीड होती है, इनफैक्ट मैं कहूँगी कि हम किसी से अपने दिल की बात कह पाएँ। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि आप सबसे you know अपनी जो भी फीलिंग्स हैं उनको शेयर करें, बट ये एक इंसान हमारी लाइफ में ज़रूर होना चाहिए जिससे हम बात करें और वो हमें जज ना करे। तो अगर आपकी लाइफ में कोई ऐसा इंसान है ज़रूर उनसे बात करें, डिस्कस करें, और अगर नहीं है तो ऐसा इंसान ज़रूर होना चाहिए। आप ज़रूर इस चीज़ के बारे में सोचें कि ऐसा एक फ्रेंड आपकी लाइफ में ज़रूर हो। तो देखिए अभी हम फ़िलहाल इस वीक की बात करें तो नेगेटिव आपने नहीं सोचना है, नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं आपने तुरंत खुद को बोलना है रिकॉल, कैंसिल, डिलीट, और उसको पॉजिटिव के साथ रिप्लेस करना है। और कैसे आप खुद को इन एनर्जीज में से बाहर निकाल सकते हैं उस पर फोकस करें। और ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज़ हैं, नया वीक नई एनर्जीज़ लेकर आएगा, चीज़ें बेहतर होंगी। तो इस वीक को फिर से कहूँगी कैसे you know आप एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड के साथ निकाल दें, पास कर दें, आप उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू वाइटलिटी का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि जो भी पुरानी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, परेशान कर रही हैं, आप उनको let go करें और बहुत ही एंथुजियाज्म, बहुत ही एक्साइटमेंट के साथ जो नई चीज़ें आपकी लाइफ में आने के लिए रेडी हैं उनको welcome करें। और देखिए न्यू वाइटलिटी का कार्ड एक और चीज़ कहता है कि आप अपने गोल, अपने मकसद के लिए मोटिवेशन लेकर आएँ और एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी ज़रूर रखें, क्योंकि जब तक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट नहीं होता है तब तक हम अपने मकसद को पा भी नहीं पाते हैं। और देखिए अगर इसके लिए आपको कॉन्शियस एफर्ट करना पड़े, एक अवेयरनेस के साथ इसके लिए आपको फिर से मैं कहूँगी एफर्ट करना पड़े, तो ज़रूर आप एक एफर्ट करें एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन अपने गोल, अपने मकसद के लिए लाने के लिए। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वर्गो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of brown and beige इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फुलफिलमेंट ऑफ विशेस। और देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड विशेस के पूरे होने की बात करता है। अब मैं ये नहीं कहूँगी कि सब लियोज के अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड इच्छाएँ या फिर कोई खास विश पूरी हो रही है, बट डेफिनेटली इसी से ही रिलेटेड या तो आपके मन में एक सोच चल रही है, या फिर आप एक्शन इनिशिएटिव्स इस डायरेक्शन में ले रहे हैं, या फिर कुछ के लिए लिटरली भी हो सकता है कि आपकी कोई विश, कोई इच्छा या तो पूरी हो रही है, या फिर इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि अब ये इच्छा, अब ये विश आपकी पूरी हो जाएगी।
तो देखिए ये एक रीज़न है आपकी हैप्पीनेस का, या फिर जो काम आप कर रहे हैं उसमें एक सेटिस्फेक्शन, जॉय आपको मिल रही है। ओवरऑल के लिए ये कार्ड कहीं हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन की भी बात करता है और कहीं ऐसी ही एनर्जीज इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। एंड यस, जो भी काम आप कर रहे हैं बहुत इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें, मनी, पैसा इस वीक सोर्स ऑफ हैप्पीनेस नहीं है। इस वीक सोर्स ऑफ हैप्पीनेस है जो भी काम आप कर रहे हैं उसमें खुशी आपको मिल रही है, उसमें एक जॉय, एक सेटिस्फेक्शन आपको मिल रही है। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मनी, पैसे से रिलेटेड आपको गेन फ़ायदा नहीं होगा, हो सकता है हो रहा हो, लेकिन उससे उतनी हैप्पीनेस आपको नहीं मिल रही है जितना जो काम आप कर रहे हैं उसको इंजॉय कर रहे हैं उससे आपको मिल रही है। तो ओवरऑल फिर से कहूँगी ये वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए ट्रायम्फ का कार्ड है। क्या बात है लियोस, ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों के लिए बहुत अच्छा, बहुत ग्रेट रहता हुआ दिख रहा है। देखिए ट्रायम्फ का कार्ड कहीं सक्सेस की बात करता है, विक्ट्री की बात करता है और पर्सनल फ्रंट में पीछे कुछ टाइम से आप अगर एफर्ट कर रहे थे, किसी भी चीज़ के लिए मेहनत कर रहे थे और इस वीक आप उसका एक आउट आउटकम अगर you know expect कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं, तो आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट मिलता हुआ दिख रहा है, पॉजिटिव आउटकम मिलता हुआ दिख रहा है। आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस की तरफ से आपको एक अप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन मिलती हुई दिख रही है। इनफैक्ट मैं कहूँगी जो भी लोग आपके आसपास हैं, आपके अराउंड हैं, वो काफ़ी आपको you know एक हाई उसमें देख रहे हैं। और जो लोग सोशल मीडिया से कनेक्टेड हैं, आपके फॉलोअर्स बढ़ सकते हैं, आपको ज़्यादा एक फ़ैन फॉलोइंग हो सकती है। तो देखिए ऑल एंड ऑल आप लाइमलाइट में रहते हुए दिख रहे हैं और कहीं एक सक्सेस, विक्ट्री विक्ट्री मिलती हुई दिख रही है, एप्रिसिएशन, रिकग्निशन मिलती हुई दिख रही है और लोग आपको फॉलो करते हुए दिख रहे हैं। आप चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर लीड लेते हुए, इनफैक्ट मैं कहूँगी आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। तो दोनों ही फ्रंट्स के लिए ये वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कन्फ्रंट का कार्ड है। देखिए अभी मैंने कहा कि दोनों ही फ्रंट्स काफ़ी अच्छे रह रहे हैं और यहाँ पे कन्फ्रंट का कार्ड कहता है कि जो भी एक्सटर्नल फ्रंट में हो रहा हो, डीपर लेवल के लिए कोई एक फियर, कोई एक डर आपको परेशान कर सकता है। और यहाँ पर बहुत ही क्लियरली कन्फ्रंट का कार्ड कहता है कि जब तक आप इस अपने फियर को अपफ्रंट होकर नहीं डील करेंगे, कन्फ्रंट नहीं करेंगे, तब तक कहीं बैक ऑफ द माइंड में वो आपको परेशान करता रहेगा। कितनी बारी होता है ना, हम चीज़ों को अंडर द कारपेट रख लेते हैं, स्पेशली जो भी ऐसे फियर, इनसिक्योरिटीज़ हमारे मन में होते हैं, हम कहीं उनको सप्रेस कर लेते हैं और जब तक वो हमारे माइंड के अंदर रहते हैं, हमें किसी ना किसी लेवल पे वो तंग करते रहते हैं। तो हमने इनको माइंड के अंदर नहीं रखना, इनको माइंड से बाहर निकालना है, इनको कन्फ्रंट करना है और माइंड के बाहर यानी कि अपने सिस्टम से बाहर कर देना है। तभी हम एक you know total happiness, total happiness तो वैसे कुछ नहीं होती, बट एक ट्रू मायने में हैप्पीनेस और जॉय महसूस कर पाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे एंड संडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है डिसकंटेंट एंड बोर्डम। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक मोनोटनस सी एनर्जीज, एक बोर्डम, एक डिससेटिस्फेक्शन आप महसूस कर सकते हैं। और देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ गलत हो रहा है, कुछ ख़राब हो रहा है। इनफैक्ट जब भी ये कार्ड आता है हम यही कहते हैं कि आपके आसपास सब कुछ बहुत बढ़िया है, लेकिन कहीं आप किसी भी चीज़ को एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, किसी भी चीज़ में आपका इन्वॉल्व होने का मन नहीं कर रहा है, कहीं you know आप डीमोटिवेटेड महसूस कर रहे हैं अपने गोल, अपने मकसद के लिए, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट कहीं मिसिंग है। और देखिए रीज़न क्या है ये तो मैं आपको नहीं बता सकती क्योंकि ये जनरल रीडिंग, रीडिंग है और सब वर्गोस के लिए डिफरेंट रीज़न रहेगा। लेकिन मैं इतना ज़रूर आपको कहूँगी कि इस वीक आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कुछ तो ऐसा करें जिससे कि एक मोटिवेशन आप लेकर आएँ अपने गोल, अपने मकसद के लिए, एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट आए। क्योंकि देखिए जिस भी एनर्जी में हम बहुत टाइम के लिए रहते हैं हम उसी में ही बहुत डीप जाते हैं और फिर एक टाइम आता है कि हम चाह कर भी उसमें से बाहर नहीं निकल पाते हैं। और मैं ये नहीं कह रही हूँ कि कोई बहुत सिवियर सी एनर्जीज़ हैं, हो सकता है कुछ के लिए शुरुआत हुई है। मैं सिर्फ आपको ये कह रही हूँ कि इस एनर्जी को बहुत प्रोलॉन्ग ना होने दें। जैसे ही आपको लगे कि भाई आप डीमोटिवेटेड महसूस कर रहे हैं, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट कहीं मिसिंग है, तुरंत आपने अपने आप को इस एनर्जीज में से बाहर निकलना है ताकि आप डीप इन एनर्जीज में ना जाएं। ऑल इन ऑल देखिए कुछ भी गलत नहीं हो रहा है, कुछ भी ख़राब नहीं हो रहा है। फिर से मैं कहूँगी आसपास सब कुछ बढ़िया है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन आप ही कहीं चीज़ों को नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं। तो कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ, कॉन्शियस एफर्ट के साथ आपने अपने आप को चीज़ों में इन्वॉल्व करना है, खुद को you know motivate करना है, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लेकर आनी है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेम्पटेशन का कार्ड है और टेम्पटेशन का कार्ड कहीं लालच की बात करता है, ग्रीड की बात करता है। अब वो मैं ये नहीं कह रही कि आप ग्रीडी हो रहे हैं या फिर आप लालची हो रहे हैं, बट यस किसी भी चीज़ को लेकर पर्सनल फ्रंट में एक सेटिस्फेक्शन आप नहीं महसूस कर रहे हैं। और देखिए हम सब लोग इंसान हैं, ये सेटिस्फेक्शन बड़ी मुश्किल से आती है, लेकिन जब आ जाती है तो बहुत साथ में हैप्पीनेस, जॉय लेकर आती है और जब तक नहीं होती है ना मन परेशान रहता है। और इस वीक ये एनर्जीज बहुत ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा ही प्रोफेशनल फ्रंट में भी हमने देखा एक डिससेटिस्फेक्शन है और पर्सनल फ्रंट में भी कहीं ऐसी सी एनर्जीज रह रही हैं। प्रोफेशनल फ्रंट में आप थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं और प्रोफेशनल सॉरी पर्सनल फ्रंट में आप कहीं थोड़े से हो सकता है एग्रेसिव हो रहे हैं, थोड़े से कंट्रोलिंग हो रहे हैं, थोड़े से डोमिनेटिंग हो रहे हैं, कहीं बहुत ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए। और अगर आप भी ऐसी एनर्जीज पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए टेम्पटेशन का कार्ड किसी ना किसी लेवल पे एक ऑब्सेसिव, एक पॉजिटिव सी एनर्जीज़ की भी बात करता है। अब देखिए किसी भी चीज़ को लेकर जब हम ऑब्सेसिव हो जाते हैं तो हम इतना उस चीज़ से अटैच हो जाते हैं, वो किसी भी you know चीज़ का आउटकम हो, इंसान हो, हमारी फीलिंग हो या फिर कोई नॉन लिविंग थिंग हो, और ये अटैचमेंट हमें परेशान करती है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि आप एक डिटैच्ड अटैचमेंट अगर रखते हैं और अपना कर्म करते हैं, बियॉन्ड द पॉइंट फल की इच्छा नहीं करते हैं या फिर रिजल्ट पे आप ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं, यूनिवर्स पे सरेंडर करते हुए आगे बढ़ते हैं, तो ये वीक आपका बहुत अच्छा जाएगा। लेकिन थोड़ा सा भी आपने अपनी विशेज़, अपनी डिज़ायर्स को अपने ऊपर हावी होने दिया और बहुत ज़्यादा आप इन्हीं अपनी इच्छाओं के गुलाम बने। यहाँ पे देखिए सबके लिए डिफरेंट इच्छा होगी, कुछ के लिए किसी लव्ड वन से बात करने की इच्छा हो सकती है, कुछ के लिए किसी चीज़ के लिए अगर आप एफर्ट कर रहे हैं तो उसका एक पॉजिटिव आउटकम इच्छा हो सकती है। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप इच्छा ना रखें, इच्छा रखें, लेकिन इच्छा के गुलाम ना बन जाएं, इच्छा को अपने ऊपर इतना ज़्यादा ना हावी होने दें कि आप फिर किसी और चीज़ के बारे में सोच ही नहीं पा रहे हैं। कॉन्स्टेंटली 24/7 एक ही चीज़ आपके मन में चल रही है, आपको लग रहा है कैसे आप इस चीज़ को हासिल करें, कैसे आपको ये चीज़ मिले। यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं। इतना ज़्यादा कि आप किसी और चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, आप बैलेंस नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, आपका पीस ऑफ माइंड खो रहा है। तो अगर ऐसी चीज़ें आप होते हुए पाएँ तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। और फिर से मैं कहूँगी, आप अपना कर्म करें, रिजल्ट पे ज़्यादा फोकस ना करें। जिन गॉड को मानते हैं उन पे सरेंडर करते हुए, फेथ करते हुए, जो भी बेस्ट एक्शन इनिशिएटिव्स हैं, जिस भी चीज़ को आप पाना चाहते हैं उसके लिए लें, लेकिन बहुत ज़्यादा ऑब्सेसिव उसके लिए ना हों। एंड इन जनरल यहाँ पे गाइडेंस से आप लोगों के लिए मैसेज है फाइंड बैलेंस। तो देखिए जो मैं आपको अभी कह रही थी वही गाइडेंस का भी कार्ड कह रहा है, आपको एक बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा किसी चीज़ में खुद को इन्वॉल्व ना करें, यानी कि कोई भी चीज़ ओवर ना करें, कोई भी चीज़ अंडर ना करें। एंड यस, इस चीज़ का आप ख्याल रखते हैं, ये वीक आपका बेहतर जाएगा, नहीं तो आप परेशान हो सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of green, all shades of yellow इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है बैलेंस। और देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कैसे एक बैलेंस आप मेंटेन करें, इस पे आपका फोकस रह रहा है। अब देखिए ये थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ वर्गो सॉरी लिब्रास के लिए हो सकता है कि आप एक से ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्व हैं और एक बैलेंस आप मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे कोई चीज़ आप ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे थे या फिर ज़रूरत से कम कर रहे थे और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई एक मॉडरेशन लाने की ज़रूरत है, कहीं एक बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत है। अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे थे तो उसको आप कम करना चाह रहे हैं, अगर आप बिल्कुल भी नहीं कर रहे थे तो आप you know कुछ एक्शन इनिशिएटिव्स उस डायरेक्शन में लेना चाह रहे हैं। अब ये सब के लिए डिफ़र करेगा, यानी कि क्या चीज़ आप ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे थे या फिर ज़रूरत से कम कर रहे थे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है अपने गोल, अपने मकसद के लिए आप बहुत ज़्यादा एफर्ट ले रहे थे, इन द प्रोसेस आपका पीस ऑफ माइंड ख़राब हो रहा था और कहीं you know आप थोड़ा सा स्ट्रेस्ड आउट हो रहे थे और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस you know जितना मैं कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, उतना ही मुझे करना है, मुझे ओवर कुछ भी नहीं करना है। और इसी हिसाब से अगर आप बिल्कुल भी कुछ नहीं कर रहे थे उस डायरेक्शन में तो इस वीक आप थोड़ा सा एक्शन इनिशिएटिव या फिर एक बैलेंस वे में एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दिया है, फिर से कहूँगी सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सब लिब्रास के लिए डिफर करेंगे। एंड देखिए कुछ लिब्रास के लिए भी हो सकता है आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को कंबाइन कर रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं अपने डिज़ायर्ड आउटकम को पाने के लिए। ऑल इन ऑल इस week peace of mind maintain करना आपके लिए बहुत अहम रह रहा है। आप किसी भी कीमत पे अपने सुकून को नहीं ख़राब करना चाह रहे हैं। आप जो भी चाहते हैं उसके लिए जो भी रिक्वायर्ड है, फिर से कहूँगी कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ एक बैलेंस मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं, साथ ही साथ एक पीस ऑफ माइंड रहे, एक सुकून रहे, उस पर भी आप फोकस कर रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए मूवमेंट, चॉइसेस, डिसीजंस का कार्ड है। तो देखिए बहुत ही क्लियरली इसमें चॉइसेस और डिसीजंस लिखा हुआ है। तो हो सकता है पर्सनल फ्रंट में कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है और आप बहुत ज़्यादा उसके बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि ये टू नंबर का कार्ड है। तो कुछ लिब्रास के लिए लिटरली हो सकता है कि एक मन आपका कुछ और कह रहा है, दूसरा मन आपका कुछ और कह रहा है। कभी आप उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव लेते हैं, कभी नहीं लेते हैं। तो बहुत in and out, on and off वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। ना तो कम्प्लीटली आप you know हाँ कह पा रहे हैं, ना ही कम्प्लीटली ना कह पा रहे हैं। तो देखिए ये सबसे खतरनाक सिचुएशन होती है। अगर हमने ना कह दिया ना तो हमें परेशानी होती है, लेकिन फिर भी एक सुकून होता है कि चलो भाई ख़त्म हुआ ये चैप्टर। और हाँ तो अगर हो तो बहुत ही अच्छी बात है, स्पेशली हमारी हमारी विश, हमारी डिज़ायर के लिए। लेकिन जब हम इस हाँ ना हाँ ना में फंसे होते हैं ना, अटके होते हैं, तो फिर हम लाइफ में आगे ही नहीं बढ़ पाते, हम स्टक हो जाते हैं। और फिर से कहूँगी ये बहुत एक टॉक्सिक सिचुएशन होती है। तो जितना भी डिफ़िकल्ट हो आप डिसीजन ज़रूर लें, चॉइस ज़रूर लें और you know सिंगल ट्रैक होके आप जो भी चाहते हैं अपनी लाइफ में उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लें। मूवमेंट का कार्ड कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ में स्टक थे उसमें से निकलना चाह रहे हैं या फिर इस वीक निकलने की कोशिश है। एंड इन जनरल या फिर Astrology से आप लोगों के लिए चैलेंजिंग टाइम्स का कार्ड है। तो बहुत ही क्लियरली कहता है छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। और इस कार्ड में अगर आप जो फिगर है उनको देखें तो उन्होंने बहुत कवच कुंडल पहने हुए हैं, एक शील्ड अपने आगे रखी हुई है। तो यहाँ पर इस कार्ड का यही आपके लिए मैसेज है कि अपने आप को प्रोटेक्ट करना आपके लिए प्राइम इंपॉर्टेंट होना चाहिए या फिर प्रायोरिटी होनी चाहिए। कितनी बारी हम अपनी परवाह नहीं करते हैं, हम उलझ जाते हैं चीज़ों में, हम प्रॉब्लम्स पे इतना फोकस करते हैं कि हम उनको अपने ऊपर हावी कर देते हैं। तो देखिए बहुत सारे सिचुएशंस और सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं, जो भी हो अपने आप को प्रोटेक्ट करना, अपने आप को सेफगार्ड करना, जो भी सिचुएशन है उसमें आपके लिए प्राइम इंपॉर्टेंट होना चाहिए या फिर फर्स्ट प्रेफरेंस होनी चाहिए। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है रेस्ट एंड रिजुविनेट। और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत एक्टिवली चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। अब देखिए इसके लिए सब स्कॉर्पियोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन रेस्ट एंड रिजुविनेट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि आप थोड़ा सा आराम करना चाह रहे हैं, थोड़ा सा अपनी एनर्जीज को रिजुविनेट करना चाह रहे हैं। अब कुछ के लिए रीज़न हो सकता है कि पीछे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी और इस वीक आपको लग रहा है कि भाई थक गए, आराम तो करना बनता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप आगे की प्लानिंग करना चाह रहे हैं और आपको थोड़ा सा एक अपने लिए स्पेस चाहिए, एक you know free time. Free time is actually not the right word, मतलब एक ऐसा टाइम चाहिए जहाँ पे आप आराम से फ्यूचर की प्लानिंग करें, future course of action decide करें। कुछ के लिए हो सकता है कि हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से आप बहुत ग्रेट नहीं महसूस कर रहे हैं। अब देखिए मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि आपकी हेल्थ से रिलेटेड कुछ इशू रह रहा है, बट कभी-कभी होता है ना हम बहुत हाई एनर्जी लेवल्स में नहीं होते हैं या फिर एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट नहीं महसूस कर रहे होते हैं और हमें लगता है कि बस अभी you know उतना मन नहीं है चीज़ों में बहुत एक्टिवली इन्वॉल्व होने का। तो यहाँ पे जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कार्ड यहाँ पे कहता है कि आप थोड़ा सा आराम करना चाह रहे हैं या फिर आराम कर रहे हैं और कहीं अपनी एनर्जीज़ को रिजुविनेट करना चाह रहे हैं। और यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी Scorpios, actually you know time to time थोड़ा सा पॉज लेके अपनी एनर्जीज़ को रिजुविनेट करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है फुल you know एक अपनी पोटेंशियल को यूटिलाइज करने के लिए।
जैसे आप मोबाइल पे बात करते हैं, अगर आप उसको चार्ज नहीं करेंगे तो फिर कैसे आप फर्दर बात कर पाएंगे। इसी तरीके से हमें अपनी बैटरीज़ को भी पॉज करके चार्ज करना चाहिए। तो अगर ऐसा आप कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए इंट्यूशन का कार्ड है और इंट्यूशन का कार्ड भी कहीं देखिए चीज़ों से किसी लेवल पे विड्रॉ करने की बात करता है, कहीं you know ये कार्ड विजडम की भी बात करता है और इंट्यूशन तो इसमें लिखा ही हुआ है। तो पर्सनल फ्रंट में देखिए जो भी हो रहा है, आप इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, आप जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं, आप बहुत ही वाइजली, बहुत ही जिसे बोलते हैं ना समझदारी से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई मैंने कोई भी ऐसा काम नहीं करना है इम्पल्सिव होके या फिर जोश में आकर जिससे कि मैं बाद में रिग्रेट करूं, परेशान हूं। बहुत सोच समझ के, बहुत एक अंडरस्टैंडिंग के साथ चीज़ों को डील करना है और इन द प्रोसेस आप अपनी इंट्यूशन, अपनी गट फीलिंग को बहुत ज़्यादा फॉलो करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए पूरा ही हफ्ता, चाहे वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो, आपकी बहुत एक एक्टिव एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं, बहुत एक जोश, बहुत एक उमंग नहीं रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए कहीं कुछ नेगेटिव भी नहीं रहता हुआ दिख रहा है। ऐसा नहीं है कि ये जोश, ये उमंग नहीं है तो आप परेशान हो रहे हैं, इसकी वजह से कुछ इशू मसला हो रहा है। कहीं you know आप आराम करते हुए दिख रहे हैं, कहीं बहुत विजडम के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बिलीव एंड सक्सीड का कार्ड है। तो देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेज आपके लिए है। एक इंग्लिश में कोटेशन है, whatever your mind can conceive, believe it can achieve. अब देखिए बहुत गहरी बात है। इसका मतलब ये नहीं है कि जो भी आप you know अच्छा अच्छा सोचेंगे आपकी लाइफ में हो जाएगा। इसका मतलब ये है अगर आपका माइंड नेगेटिव चीज़ों को कंसीव कर रहा है और उसको बिलीव कर रहा है तो वही कुछ आप अचीव भी कर लेंगे। तो जो भी आपका माइंड कंसीव कर रहा है, बिलीव कर रहा है, उसको ज़रूर चेक करें। और जो भी आप अचीव करना चाहते हैं, जो भी आपका गोल है, टारगेट है, विश है, डिज़ायर है, उसके लिए भी फर्स्ट स्टेप ये होगा कि आपका माइंड कंसीव करे, यस दिस इज़ पॉसिबल, ये हो सकता है, उसमें बिलीव करे। और अगर ऐसा हुआ तो आपको उस चीज़ को, उस आपकी विश को अचीव करने से, मैनिफेस्ट करने से कोई नहीं रोक सकता है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सैजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है मूविंग ऑन। और मूविंग ऑन के लिटरल मीनिंग को देखें तो किसी चीज़ से आगे बढ़ने की बात करता है। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सब सेजिटेरियस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि इस वीक आप ट्रैवल कर रहे हैं तो अपने काम से आप थोड़ा सा you know दूर जा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ से आप मूव ऑन कर रहे हैं, जैसे कि you know अगर आप जॉब करते हैं तो इस वीक आप उस जॉब को छोड़ के नई जॉब में जा रहे हैं या फिर ऐसा आप चाह रहे हैं। फिर से देखिए इस चीज़ को क्लियर कर दूं, या तो आप मूव ऑन कर रहे हैं या फिर आप मन ही मन मूव ऑन करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए कोई प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए कोई कुलीग हो सकता है जिसके साथ कुछ इशू मसला रह रहा है और आपको लग रहा है कि बस बहुत हो गया, इनसे ना मुझे थोड़ा सा अब डिस्टेंस करना है। कुछ के लिए आपका ही थॉट प्रोसेस हो सकता है, आपके बिलीफ सिस्टम हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, लेकिन डेफिनेटली मूविंग ऑन का कार्ड किसी चीज़ से आगे बढ़ने की बात करता है, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ने की बात करता है, एक मूवमेंट की बात करता है, एक शिफ्ट की बात करता है। तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि change of place, change of residence, और जैसे कि मैंने अभी आपको बताया change of job, change of project, change of team या तो हो रहा है या फिर आप मन ही मन चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड आप एक्शन इनिशिएटिव्स अगेन ले रहे हैं या फिर लेना चाह रहे हैं। तो देखिए कहीं एक मूवमेंट वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। पीछे किसी भी चीज़ में अगर आप बहुत स्टक महसूस कर रहे थे तो उसमें से भी आप इस वीक बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए स्पिरिचुअल यूनियन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक कोई खास रिलेशनशिप या फिर you know relationships overall ही आपके लिए काफ़ी अहम रह रहे हैं। अब देखिए ये भी सब सेजिटेरियस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई खास इंसान आपकी लाइफ में है, उनके साथ आपका यूनियन हो रहा है, उनके साथ आप कनेक्ट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी लव्ड वन के साथ इशू मसला रह रहा था, आप लोगों के बीच में बात नहीं हो रही थी, आप लोगों की किसी भी लेवल पे एक लड़ाई रह रही थी या फिर कॉन्फ्लिक्ट हो रहा था, तो कहीं इस वीक रिकंसिलिएशन हो रहा है। और कुछ के लिए हो सकता है कि सिंपली आप अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ कनेक्ट कर रहे हैं और जो भी हो कहीं एक ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग रहती हुई दिख रही है, आप एंजॉय चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी तरीके की सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन या फिर गैदरिंग रह रही है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, ये celebration, get together, gathering, reunion सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए फिर से मैं कहूँगी कि कोई खास इंसान है, उनके साथ ही आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा मिल रहे हैं, ज़्यादा आप you know dinner पे जा रहे हैं, कॉफ़ी पे जा रहे हैं। और कुछ के लिए आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस हो सकते हैं जिनसे आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, या फिर you know कुछ के लिए हो सकता है कि एक छोटी-मोटी गैदरिंग हो रही है, छोटा-मोटा एक सेलिब्रेशन हो रहा है। कुछ के लिए बड़ी गैदरिंग, बड़ा सेलिब्रेशन हो सकता है। तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन इस तरीके की एनर्जीज पर्सनल फ्रंट में ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। और कहीं you know personal front में आप थोड़े से इमोशनल, थोड़े से सेंटिमेंटल भी होते हुए दिख रहे हैं। अपने किसी खास लव्ड वन के लिए या फिर ओवरऑल ही अपने क्लोज वन और लव्ड वंस के लिए एक लव केयर महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए लीड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आपने किसी को फॉलो नहीं करना है। होता है ना कभी-कभी कार्ड्स की तरफ से आपके लिए एडवाइस होती है कि भाई आप थोड़ा सा पैसिव एनर्जीज में रहें, जहाँ देखें चीज़ों को जाते हुए वहीं आप भी जाते जाएं और कहीं आप जिन भी इंसान को ट्रस्ट करते हैं या फिर आपको फेथ है उनको फॉलो करें। तो ऐसा इस वीक की आपके लिए गाइडेंस नहीं है। इस वीक है आपने किसी को फॉलो नहीं करना है, आपने चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ना है। एक्शन इनिशिएटिव्स जो रिक्वायर्ड हैं वो लेने हैं और लीड लेनी है आपने। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है शैडो और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही आप थोड़ा सा चिंतित हो सकते हैं, थोड़ी सी आपको फिक्र हो सकती है, एक फियर, एक इनसिक्योरिटीज़ भी रह सकते हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी नहीं परेशान होना है क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। और Weekly रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, छोटी-मोटी चीज़ें होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और देखिए वैसे भी शैडो के कार्ड को या शैडो के मीनिंग को आप समझें, something that is not concrete, something that is not real. Shadow आती है चली जाती है, उसका कोई अस्तित्व नहीं है, फिर से मैं कहूँगी वो रियल नहीं है। इसी तरीके से जो भी चीज़ को लेकर आप फिक्रमंद हो रहे हैं, चिंतित हो रहे हैं, वो कहीं रियल नहीं है, वो आपके माइंड की क्रिएशन है, वो आपके माइंड के थॉट हैं। और इस वीक अगर आप इस चीज़ को समझ जाएंगे तो आप इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं, थोड़ा सा you know आप मायूस हो सकते हैं। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी कि जो भी चीज़ें आपको परेशान कर रही हैं वो रियल नहीं हैं, सिर्फ आपका माइंड उनको रियल बना रहा है या फिर बड़ा बना रहा है। और अगर आप अपने थॉट्स को इस वीक ऑब्जर्व करें, नेगेटिव थॉट्स को आप पॉजिटिव थॉट के साथ रिप्लेस करें, नेगेटिव थॉट को आप रिकॉल, कैंसिल, डिलीट करके, फिर से मैं कहूँगी अगर आप पॉजिटिव थॉट्स के साथ उनको रिप्लेस करते हैं इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए मटेरियल हार्वेस्ट का कार्ड है। देखिए मटेरियल कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है और हार्वेस्ट कहीं you know एक पॉजिटिव आउटकम की बात करता है। जैसे फसल होता है ना, उसको हम हार्वेस्ट करते हैं। तो ये कार्ड कहता है पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी, आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिला, तो इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई खुद को पार्टी देनी है, खुद को you know enjoy करवाना है और कहीं इस चीज़ को एंजॉय करना है, इस पॉजिटिव आउटकम को एंजॉय करना है। और जैसे कि अभी मैंने आपको बताया मटेरियल कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है, तो कहीं इन्हीं चीज़ों के थ्रू आप खुद को एंजॉय कराना चाह रहे हैं या फिर इन्हीं चीज़ों को आप भोगना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई बड़ी परचेज़ आप कर रहे हैं या अदरवाइज़ आप शॉपिंग कर रहे हैं, कहीं कंफर्ट, लग्जरी, एक लाइफस्टाइल आप मेंटेन करना चाह रहे हैं या फिर इन चीज़ों पे आप खर्च कर रहे हैं या इन चीज़ों पे आपका फोकस है। ऑल इन ऑल एक हैप्पीनेस जॉय रहती हुई दिख रही है और इस हैप्पीनेस जॉय का सोर्स कहीं मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, उनको इंजॉय करना रहता हुआ दिख रहा है, उनको ख़रीदना या फिर उनका, उनको अवेल करना रहता हुआ दिख रहा है। तो ये वीक पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट में मैंने आपको बताया कि थोड़ा सा अगर आप अपने थॉट्स की चेकिंग करते हैं तो आप उसको बेहतर कर पाएंगे। अब देखते हैं कि इन जनरल और गाइडेंस से आप लोगों के लिए का, क्या कार्ड है। तो यहाँ पे देखिए डार्केस्ट फियर्स का कार्ड है और ये कार्ड पर्सनल, प्रोफेशनल किसी भी लाइफ के एरिया के लिए गाइडेंस हो सकती है, लेकिन प्रोफेशनल के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि प्रोफेशनल में मैंने आपको बताया कि कुछ फियर, इनसिक्योरिटीज़ आपको परेशान कर रहे हैं और ये कार्ड भी कहीं वही आपको गाइडेंस देता है कि आपने अपने इन फियर्स, अपनी इनसिक्योरिटीज़ को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है, आपने इनको अपफ्रंट होकर डील करना है, आपने इस चीज़ को समझना है कि ये सिर्फ आपका थॉट है, ये रियल नहीं है। और वैसे भी कहते हैं ना, रात जितनी भी लंबी हो सुबह ज़रूर होती है। तो कुछ भी इस दुनिया में परमानेंट नहीं है और आपका जो ये फियर है, फ़िक्र है, ये भी परमानेंट नहीं है। इसको पॉजिटिवली डील करेंगे, इसके हल, इसके सोल्यूशन पे फोकस करेंगे, बहुत आसानी से इसमें से बाहर निकल जाएंगे। लेकिन अगर प्रॉब्लम पे ही फोकस करते रहेंगे, छोटी-छोटी चीज़ों को अपने माइंड में बड़ा बनाएंगे, तो फिर परेशान हो सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए लियो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है डिसेप्शन एंड एनवी। और देखिए ये कार्ड कहीं किसी लेवल पे किसी तरीके से अनफेयर एनर्जीज की बात करता है, चीटिंग की बात करता है, एक जेलेसी की भी बात करता है। तो ओवरऑल इस कार्ड के हिसाब से बहुत ग्रेट ये वीक आप लोगों के लिए नहीं रहता हुआ दिख रहा है और ये खासकर आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रह रहा है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ एक्वेरियस के लिए हो सकता है कि भाई आप थोड़ा सा चीज़ों को डिप्लोमेटिकली डील कर रहे हैं, विच इज़ फाइन, कभी-कभी हमें ऐसे करना पड़ता है, लेकिन थोड़ा सा ख्याल रखें कि आपके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक रहें। वहीं साथ ही साथ जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, अगर थोड़ा सा भी आपको उनके ऊपर डाउट होता है, आपको ऐसे लगता है कि उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव्स आपके लिए ठीक नहीं हैं, आप कॉशियस हो जाएं, कॉन्शियस हो जाएं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि ब्लाइंडली इस वीक आप हर इंसान को ना ट्रस्ट करें। आप थोड़ा सा you know अच्छे से चीज़ों को समझें, अच्छे से चीज़ों को जानें, उसके बाद ही अपने एक्शन इनिशिएटिव्स लें। तो ओवरऑल के लिए इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में अलर्ट होना बहुत इंपॉर्टेंट, अलर्ट होना नहीं, अलर्ट रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉशियस, कॉन्शियस होकर चीज़ों को करना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। वहीं साथ ही साथ अगर आप एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज में हैं, यानी कि आप कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, देख के अनदेखा कर रहे हैं, अन सुन के अनसुना कर रहे हैं, तो इस चीज़ को भी आप ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पावर का कार्ड है और देखिए ये कार्ड कहता है कि कुछ इश्यूज, कुछ चैलेंजेस आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकते हैं। और यहाँ पे पावर का कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि आपने बहुत स्ट्रांगली, बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली इन सब चीज़ों को डील करना है। अब देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ बहुत ही गलत रह रहा है। छोटी-मोटी चीज़ें अगर you know हम उनको पॉजिटिवली ना डील करें, हम करेजियसली ना डील करें, तो फिर क्या होता है कि वो बड़ी पावरफुल बन जाती हैं, हम वीक बन जाते हैं, वो हम पे हावी होती हैं और हम बहुत परेशान होते हैं। और अगर हम पॉज करके उन चीज़ों को, उन प्रॉब्लम्स को समझना चाहें तो हमें रियलाइज़ होता है कि अरे भाई ये तो बहुत ही छोटी सी प्रॉब्लम थी, बहुत ही छोटी सी बात थी, हम कैसे इतना इससे डिस्टर्ब हो गए। तो यहाँ पे देखिए मेरा आप लोगों के लिए you know एक मैसेज यही है, या फिर मैं कहूँगी मेरा नहीं कार्ड का आपके लिए मैसेज यही है कि आपने जो भी छोटा-मोटा भी इशू है ना, उसको बहुत अपफ्रंट होके डील करना है, बिल्कुल भी घबराना नहीं है और विल पावर डिटर्मिनेशन ज़रूर रखनी है। और इनफैक्ट ये कार्ड आपको याद भी दिलाता है कि आपके अंदर बहुत पावर है, बहुत ज़बरदस्त एक स्ट्रेंथ है, उस चीज़ का एहसास आपने रखना है, उस चीज़ को आपने याद करना है। और फिर से कहूँगी अगर आप ऐसी एनर्जीज़ में रहे, विल पावर रखी, डिटर्मिनेशन रखी, करेजियसली बोल्डली चीज़ों को डील किया, तो जो भी इश्यूज़ हैं वो बहुत ही छोटे से होकर रह जाएंगे और बिल्कुल भी आपको परेशान नहीं कर पाएंगे। लेकिन वहीं अगर आप थोड़े से वीक हो गए, ये छोटे-मोटे मसले बहुत पावरफुल हो जाएंगे और आपको परेशान कर सकते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए एम्ब्रेस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी चीज़ आपको सर्व नहीं कर रही है उसको इस वीक आपने let go करना है। जो भी अच्छी चीज़ें हैं जो आपकी लाइफ में वो हैप्पीनेस ला सकती हैं, वो जॉय ला सकती हैं, जो आपको आपके गोल, आपके मकसद की तरफ लेकर जा रही हैं, आपने उनको एम्ब्रेस करना है, उनको welcome करना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस यानी कि शुक्र ग्रह का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है डेस्टिनी। और देखिए सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि इस वीक डेस्टिनी आपको फेवर करेगी, किस्मत आपका साथ देगी। और दूसरी बात, ये कार्ड चेंज की बात करता है, स्पीड की बात करता है। तो आपके प्रोफेशनल फ्रंट में पॉजिटिव चेंजेस रह सकते हैं, अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं और कहीं चीज़ें बहुत स्पीड से आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। लेकिन देखिए जैसे कि मैंने अभी आपको कहा, ये कार्ड स्पीड की भी बात करता है, तो जो भी अपॉर्चुनिटी आ रही है उसके लिए अगर आपने बहुत ज़्यादा समय लगाया, बहुत ज़्यादा अगर आपने उसका एनालिसिस किया या फिर बहुत टाइम लगाया, तो उस अपॉर्चुनिटी को आप मिस कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस कार्ड का आपके लिए यही मैसेज है कि जो भी अपॉर्चुनिटी आए, अगर आपको लगे कि बहुत बढ़िया है तो आप बहुत ज़्यादा डिले ना करें, उस अपॉर्चुनिटी को ले लें, नहीं तो आप मिस कर सकते हैं। क्योंकि देखिए डेस्टिनी का कार्ड कहीं व्हील को रिप्रेजेंट करता है, व्हील आगे बढ़ता रहता है। तो यहाँ पे देखिए इसी हिसाब से इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में जैसे कि अभी बताया चेंजेस रह सकते हैं, चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं, मूवमेंट आती हुई दिख रही है। अब देखिए ये चेंजेस सब पाइसेस के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप कोई व्हीकल खरीद रहे हैं, खरीदना चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए आप ट्रैवल कर रहे हैं, यहाँ पे ट्रैवल करने से रिलेटेड एक प्लानिंग, एक सोच आपके मन में रह रही है, उसी से रिलेटेड कुछ एक्शन इनिशिएटिव्स आप ले रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं है तो कहीं एक ग्रोथ प्रोग्रेस पे आप फोकस करना चाह रहे हैं, चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं और कहीं you know इसी डायरेक्शन में पॉजिटिवली चीज़ें रहती हुई भी दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए ट्रैप्ड इन फियर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही एक हेल्पलेस, एक होपलेस एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। I know trapped in fear, helpless, hopeless, ये बहुत बड़े-बड़े शब्द हैं और कहीं ये शब्द बहुत परेशान कर देते हैं, लेकिन ये Weekly reading है। Weekly reading में बहुत ही छोटे-मोटे मसले होते हैं, बड़ी कोई भी चीज़ नहीं होती है। तो आप इत्मीनान रखें कि बहुत कुछ बड़ा ऐसा गलत नहीं होने वाला है। छोटी-छोटी चीज़ें आपको बॉदर कर सकती हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारे ऊपर डिपेंड करता है हम इन छोटी-छोटी चीज़ों को अपने माइंड में कितना बड़ा बनाते हैं। आपने कितनी बारी देखा होगा लोगों को कि you know life में सब कुछ बहुत बढ़िया है, ऐशो आराम है, लेकिन आप उनसे पूछें कि आप कैसे हैं तो वो इतनी कंप्लेन करेंगे, इतनी अपनी प्रॉब्लम्स को बता देंगे कि आप हैरान हो जाते हैं कि भाई इतना सब कुछ होने के बाद भी ये इंसान अगर परेशान है तो भाई जिसके पास नहीं है उसकी तो फिर सिचुएशन सर्कमस्टांसेस हम इमेजिन नहीं कर सकते। और ऑन the contrary ऐसा इंसान जिसकी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स हैं उससे पूछेंगे कि कैसे हैं, वो बोलेंगे बड़े मज़े में हैं। तो देखिए फिर से कहूँगी, हमारी लाइफ में जो भी इश्यूज़ हैं उनको हम अपने माइंड में कितना बड़ा छोटा बनाते हैं वो बहुत कुछ डिटरमिन करता है। तो कार्ड के हिसाब से इस वीक छोटे-मोटे इश्यूज़ रह सकते हैं जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है कि बियॉन्ड द पॉइंट आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं और कहीं इसी वजह से अदरवाइज़ एक इनसिक्योरिटी फियर आप महसूस कर रहे हैं। लेकिन अगर आप इसी फियर, इसी इनसिक्योरिटी को अपने ऊपर हावी नहीं होने देते और ख़ुद को बोलते हैं अरे भाई इस वीक की एनर्जीज़ हैं, नया वीक नई एनर्जीज़ लेकर आएगा, ये तो लाइफ है, छोटे-मोटे इश्यूज़ रहते हैं, घर से भी बाहर निकलें तो रेड लाइट मिलती है, खड्डे मिलते हैं, ट्रैफिक जाम, जाम मिलता है, ये तो पार्ट एंड पार्सल है। तो इस तरीके की अगर आप सेल्फ टॉक करते हैं और इसी सिचुएशन में से आप कैसे बाहर निकल सकते हैं, क्या उसका हल है, क्या उसका सल्यूशन है, आप उस पर फोकस करते हैं, यकीन मानिए आपको हल मिलेगा, आपको उसका सल्यूशन मिलेगा, आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, आगे बढ़ेंगे, चीज़ों को बेहतर करेंगे। और अगर थोड़ा सा भी आपने फियर को एनर्जी दे दी और जो भी प्रॉब्लम है उसको एनर्जी दे दी तो फिर आप इसी एनर्जी में गुम होकर रह जाएंगे और आपको ऐसे लगेगा कि भाई बहुत ही एक गंभीर समस्या है, लेकिन ये गंभीर समस्या है नहीं, आपका माइंड बना रहा है। इस चीज़ की अवेयरनेस आप रखेंगे तो फिर आप चीज़ों को बेहतर कर पाएंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से टीच का कार्ड है। तो देखिए प्रोफेशनल पर्सनल दोनों में से किसी भी फ्रंट या फिर दोनों ही फ्रंट्स के लिए हो सकता है, लेकिन पर्सनल के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। टीच का मतलब सीखना, सिखाना। ज़िंदगी सबसे बड़ी टीचर है, तो ज़िंदगी में जो भी इश्यूज चैलेंजेस आते हैं वो हमें कुछ सिखा रहे होते हैं, उनमें एक हिडन ब्लेसिंग होती है। जब तक हम प्रॉब्लम पे फोकस करते रहते हैं हम उस ब्लेसिंग को नहीं देख पाते हैं। जैसे ही हम अपना माइंड शिफ्ट करते हैं और इस चीज़ को जानने की कोशिश करते हैं, भाई इस चैलेंज में क्या ब्लेसिंग है, चलो भाई उसको जानते हैं, वो ब्लेसिंग हमें दिखती है, हम ज़िंदगी से सीख लेते हैं, अपनी ज़िंदगी को बेहतर करते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक मतलब टीच का ये है और दूसरा मतलब ये है कि या तो किसी को गाइडेंस काउंसलिंग आप दें जिसको ज़रूरत है, या अगर आपको ज़रूरत लगती है गाइडेंस और काउंसलिंग की तो जिस भी इंसान को आप ट्रस्ट करते हैं, फेथ करते हैं, उनसे गाइडेंस काउंसलिंग ज़रूर लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मार्स ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे।
तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।